अगर आप अपने दुकान के लिए Solar Battery और Inverter खरीदने की सोच रहे हैं और इन सभी डिवाइस को यूज़ करके आप अपने शॉप का जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है इसको एकदम ज़ीरो करना चाहते हैं तो एकदम सही वीडियो आप चुने हैं। इस वीडियो में हम आपको बहुत ही क्लियर तरीके से बताऊंगा कि आपको अपने दुकान के लिए कितने Watt का सोलर पैनल लेना चाहिए, कितने एम्पियर की बैटरी लेनी चाहिए और कितने वीए का आपको Inverter लेना चाहिए। ये सारा कुछ मैं आपको कैलकुलेशन के माध्यम से भी आपको बताऊंगा ताकि आपको प्रॉपर समझ में आ जाए और आप अपने Shop के लिए एक अच्छी बैटरी खरीद पाओ और अच्छी सोलर पैनल खरीद पाओ और अपने शॉप का सारा लोड भी चला पाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि हम अपने शॉप पर कौन-कौन से डिवाइस चलाना चाहते हैं। सपोज आप कितने लाइट जलाना चाहते हो और कितने Fan चलाना चाहते हो। मान के चलते हैं आप 10 एलईडी Bulb जलाना चाहते हो तो एक एलईडी Bulb हो जाता है तकरीबन 10 Watt का, तो 10 एलईडी Bulb हो जाता है 100 Watt का। दो सीलिंग Fan चलाना चाहते हो तो आपका दोनों सीलिंग Fan मिलके दो सौ, एक सौ चालीस Watt का हो जाता है। अब दोनों का अगर हम टोटल करें तो यहाँ पर 240 Watt हो जाता है। साथ में अगर पावर फैक्टर भी अगर हम डिवाइड कर दें 0.8 तो यहाँ पर हमारा आंसर निकल के आता है, हमारा आंसर निकल के आता है 300 Watt। मतलब कि 10 एलईडी Bulb और 2 सीलिंग Fan चलाने के लिए हमें कुल 300 Watt इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत है। अब 300 Watt इलेक्ट्रिसिटी के साथ साथ हमें एक बैटरी भी चूज़ करनी है और एक सोलर पैनल भी चूज़ करना है। देखिए हमारा सोलर पैनल जो है सुबह 8 बजे से लेकर इवनिंग के 5 बजे तक वर्क करेगा और 5 बजे के बाद अगर भी आपका शॉप खुला रहता है करीब 8 बजे तक तो आपका शॉप खुला ही रहता होगा, तो 8 बजे यानी कि 3 घंटा 5 बजे से लेकर के 8 बजे तक आपका सोलर पैनल बिल्कुल करंट नहीं बनाएगा। तो उसके लिए आपको बैटरी की नीड पड़ेगी, मतलब कि सारा लोड जो है आपकी बैटरी से ही चलेगा और सुबह 8 बजे से लेकर के 5 बजे तक आपका सारा लोड जो है वो सोलर पैनल से चलेगा। तो हमें बैटरी भी अच्छी खासी खरीदनी पड़ेगी ताकि 3 घंटे तक हम 300 Watt लोड जो है ईजिली चला पाएँ। तो अब हम आपको फॉर्मूले के थ्रू बता रहे हैं कि आपको कितने एम्पियर की बैटरी और कितने Watt का सोलर पैनल लेना पड़ेगा। देखिए जो हमने आपको बताया था कि 300 Watt हमारा टोटल करंट जो है हमें ज़रूरत पड़ेगा, तो 300 Watt ये सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो हैं जैसे एलईडी Bulb और 2 सीलिंग Fan, इनको चलने के लिए हमें एसी करंट की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए हम आपको फॉर्मूला बताते हैं। Watt को अगर हम वोल्टेज से डिवाइड कर देते हैं तो हमारा आंसर निकल के आ जाता है एम्पियर में। अगर हम 300 Watt लोड चला रहे हैं वो भी 12 वोल्ट की बैटरी से, तो हमारा आंसर निकल के आ जाता है 25 एम्पियर। मतलब कि ये सारे उपकरण को चलाने के लिए हमें 25 एम्पियर डीसी करंट की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, अब इसी में देखना है कि हमें इसके लिए हमें कितने Watt का सोलर लेना है और कितने एम्पियर की बैटरी लेनी है। अब जैसे हमने आपको बताया कि तीन घंटे तक 5 बजे से लेकर के 8 बजे तक हमारा सोलर पैनल काम नहीं करेगा, तो इसलिए दोस्तों 25 एम्पियर पर घंटे के हिसाब से 75 एम्पियर जो है हमें एक्स्ट्रा ले करके चलना पड़ेगा। 75 एम्पियर हमें ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि हम रात के टाइम में उसको हम यूज़ करेंगे।
तो इसलिए हमें बैटरी भी ज़्यादा बड़ी परचेस करनी पड़ेगी। पचहत्तर एम्पियर जो है हमें एक्स्ट्रा चार्ज करके रखना होगा पाँच बजे से लेकर के आठ बजे तक हमें यूज़ करने के लिए। अब जो हमने आपको पच्चीस एम्पियर पर घंटे हमने आपको बताया था कि हमें ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके लिए हमें अब देखना होगा कि कौन सी ऐसी सोलर पैनल है जो कि पच्चीस एम्पियर प्रोवाइड करा दे। सिर्फ पच्चीस एम्पियर ही नहीं, हमें दस एम्पियर एक्स्ट्रा लेकर के चलना होगा। हमें वैसा सोलर पैनल परचेस करना होगा जो कि पैंतीस एम्पियर पर घंटे प्रोवाइड कराए, क्योंकि पच्चीस एम्पियर जो है वो हमारे डायरेक्ट सोलर से चलेगा, मतलब कि सोलर हमारा सारा उपकरण चलाएगा हमारे हमारे शॉप का, और 10 एम्पियर से हमारी बैटरी भी चार्ज हो जाए। मतलब कि हमें कोई ऐसा सोलर पैनल लेना होगा जो कि हमारी बैटरी को भी चार्ज करे और हमारे शॉप का सारा लोड भी चला पाए। तो हमें 35 एम्पियर कम से कम नीड पड़ेगी। तो एम्पियर को अगर हम वोल्टेज से अगर हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारा टोटल वाट निकल के आ जाएगा। तो हमें एम्पियर तो पता है कि हमें 35 एम्पियर करंट की ज़रूरत है, लेकिन हमें वोल्टेज नहीं पता है कि हमें कितनी वोल्ट जो हम सोलर पैनल खरीदेंगे वो कितनी वोल्ट की होगी। तो देखिए गाइस, जो हम 12 वोल्ट के सोलर पैनल अगर लेते हैं तो मिनिमम 15 एम्पियर से लेकर के मैक्सिमम यहाँ पर 22 एम्पियर तक प्रोवाइड कराता है, लेकिन हम यहाँ पर एवरेज के तौर पे हम लेकर लेकर के चल रहे हैं 17 वोल्ट। तो 35 को हम मल्टीप्लाई करते हैं 17 से, तो हमारा निकल के आता है आंसर पाँच सौ पंचानवे वाट। मतलब कि पाँच सौ पंचानवे वाट हमें सोलर पैनल की नीड पड़ेगी। लेकिन पाँच सौ पंचानवे वाट का कोई सोलर पैनल नहीं आता है। यहाँ पर दो दो सौ वाट का हम तीन सोलर पैनल का इस्तेमाल कर सकते हैं, 600 वाट का, तब हमारे शॉप का सारा लोड भी चला पाएगा और 10 एम्पियर से हमारी बैटरी भी चार्ज होती रहेगी। तो 10 एम्पियर पर घंटे के हिसाब से हमारी बैटरी चार्ज होगी तो सुबह से लेकर के शाम तक करीब 100 एम्पियर हमारी बैटरी चार्ज रहेगी। मतलब कि अगर हम 200 एम्पियर का कोई बैटरी लगाते हैं तो 100 एम्पियर अगर चार्ज रहेगी, तब जाके हम 75 एम्पियर शाम के टाइम में यानी कि नाइट के टाइम में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और जितनी बड़ी बैटरी लेंगे उतनी ही हमारे लिए ही बेटर होगा। जैसे हमें 75 एम्पियर बैटरी की नीड थी तो हम ये यहाँ पर मैं आपको बता दूँ 200 एम्पियर सी टेन बैटरी की ज़रूरत पड़ेगी। क्योंकि हम इसलिए हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि धूप का कोई एग्जैक्ट फिक्स नहीं होता है कि डेली धूप एक जैसा ही हो। किसी दिन अगर धूप कम निकला तो हमारा पूरा लोड नहीं चल पाएगा हमारे शॉप का, तो इसलिए हमें बैटरी जो है बड़ी लेनी चाहिए। मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा आपको 600 Watt का सोलर पैनल लेना चाहिए और 200 एम्पियर की बैटरी लेनी चाहिए। अब मैं फाइनली आपको बता दूं कि आपको Inverter कितने वीए का लेना चाहिए। तो हमारा टोटल वाट था 300 वाट, तो हमें Inverter जो है 500 वीए का हमें Inverter लेना चाहिए, या फिर 500 के अलावा हम 600 वीए का भी Inverter ले सकते हैं। अब Inverter का हम सिर्फ इतना ही यूज़ में ला सकते हैं कि हमारी बैटरी का करंट जो है वो हमारे शॉप तक पहुंचा दे, मतलब कि डीसी करंट को एसी में कन्वर्ट करके हमारे शॉप में हमारे शॉप का सारा उपकरण जो है वो चला पाए। अब हमें ध्यान देना है कि हमें कोई सोलर Inverter ही लेना है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर करें। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।